प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने नई पहल की है, जहां पर्यावरण संरक्षण और एयर क्वालिटी को सुधारने की दिशा में सकारात्मक कदम उठाते हुए इंदौर नगर निगम ने ट्री-एंबुलेंस की शुरुआत की है। वहीं महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने शहरवासियों के नाम एक चिट्ठी भी लिखी है। देखिए ये खास रिपोर्ट। स्वच्छ शहर इंदौर में नगर निगम की पहल, पेड़ पौधों को बचाने के उद्देश्य से शुरू हुई ट्री-एंबुलेंस। महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने शहरवासियों के नाम लिखी चिट्ठी। चिट्ठी में पर्यावरण संरक्षण के लिए महापौर ने लिखी दिल की बात। महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने जब से नगर निगम की कमान संभाली है, तब से ही वे लगातार शहर के पर्यावरण में सुधार लाने के प्रयास में जुटे हुए नजर आ रहे हैं। वहीं इन दिनों महापौर पुष्यमित्र भार्गव के निर्देश पर नगर निगम के उद्यान विभाग ने नई पहल करते हुए पेड़ पौधों का इलाज सुनिश्चित हो सके, इस हेतु ट्री-एंबुलेंस शुरू करने का फैसला लिया है, जहां यह ट्री-एंबुलेंस शहर के पेड़ पौधों का इलाज कर उन्हें बचाएगी। वहीं महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने शहर की जनता के नाम एक चिट्ठी लिखी है, जिसमें उन्होंने लिखा है, नमस्कार इंदौर मित्रों, आपने बड़ी उम्मीद और विश्वास के साथ मुझे जन सेवा का मौका दिया है, तो ये मेरा प्रथम कर्तव्य है कि मैं सबसे पहले इंदौर वासियों के उत्तम स्वास्थ्य के लक्ष्य को प्राथमिकता दूं। स्वामी विवेकानंद जी का कथन है कि स्वस्थ मस्तिष्क और निरोगी काया व्यक्ति के लक्ष्य पूर्ति की प्रथम आवश्यकता है। मेरा मानना है कि मनुष्य के स्वास्थ्य का सीधा संबंध पर्यावरण से अर्थात वृक्षों से है। जितने स्वस्थ वृक्ष उतनी ज्यादा हरियाली, जितनी ज्यादा हरियाली उतनी ज्यादा ऑक्सीजन और जितनी ज्यादा ऑक्सीजन उतना ही लंबा मानव जीवन। इसी बात को लेकर हमने ग्रीन इंदौर की दिशा में एक पहल की है, जिसका नाम है ट्री-एंबुलेंस, पेड़ों का डॉक्टर। एक ऐसी सेवा गाड़ी जिसका निर्माण इंदौर नगर निगम की वर्कशॉप में ही किया गया है और जिसका लक्ष्य है पेड़ पौधों का पालन, लालन और संरक्षण। इस ट्री-एंबुलेंस में स्प्रिंकलर्स, पानी, खाद और दवाइयों के साथ वो तमाम साधन मौजूद होंगे जो वृक्षों की देखभाल करेंगे। कोई भी पेड़ पौधे जो सूख रहे हों या पनप नहीं पा रहे हों या उनके विकास में किसी तरह की समस्या है, कीड़े लग रहे हैं या खोखले हो रहे हैं, तो ये ट्री-एंबुलेंस उन वृक्षों को चिन्हित कर उनका इलाज करेगी। पेड़ों पर आवश्यक जल, रसायन और अन्य कीटनाशक का छिड़काव करेगी, जिससे वृक्ष पुनर्जीवित हो सके और पनप सके।
मेरी कोशिश है कि इंदौर का हर एक पेड़ संरक्षित हो, पर्यावरण प्राण वायु से सुशोभित हो, जिससे हर इंदौरी का स्वास्थ्य सुरक्षित हो। एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना है वाले गीत को चरितार्थ करते हुए आप सभी हमारे इस मुहिम से जुड़े। ये समझना होगा कि वृक्षारोपण जितना जरूरी है उससे कहीं ज्यादा उसका पालन पोषण है। ये ट्री-एंबुलेंस तो अपना काम करेगी, पर आप भी अपने अपने क्षेत्रों में ऐसी अवस्था में वृक्ष देखें तो हमें बताएं। लेकिन उससे पहले हर नागरिक अपने अपने गली मोहल्ले और कॉलोनियों में स्वयं पेड़ पौधों को संरक्षित और पोषित करने का प्रयास करें, तब जाकर हमारी ये कोशिश सफल होगी और माता अहिल्याबाई की ये नगरी वृक्षों वाली हरियाली नगरी भी बनेगी। इसी कामना के साथ लहलहाते वृक्ष चारों ओर, मतलब स्वच्छ के साथ green Indore. Bureau report, MP news Indore.